समागम का तीसरा तिन, 24 जनवरी 2016, उची उची पाडियों से घेरा, मुंबई का विशाल खारगर मैदान और इस मैदान में सजी हुई निरंकारी मिशन की अमन, प्रेम, मिलवर्तन की प्यारी सी दुनिया इस दुनिया में आये हुए भक्तों के लिए हर प्रकार की छोटी बड़ी सुविता का ध्यान रखा गया था माजे नाव स्वाति दिगंबर सगटा है और मी जगा वर नाले लिया है और इध्या टिकानाचे लोक वगेरे माजे खूप चांगलेद, माजे सगड़ानला बेहेंजी व महात्मा जी आशे मनताथ माजे सगड़ा जगा मादे माला माजा भावाश हुआए माला कोणी बहीन मनत नाए पन या टिकाने आला नेंतर प्रत्यक जन कोणी बेहेंजी मनताथ महात्मा जी आशे मनताथ मेरा नाम हरीदास मोरे हैं मैं मसकत उमान से आया हूँ एक जो मेसेज है इंसानियत का हम्यानिटी का वो सब हमें यहाद देखने को मिलता है हमारे सद्गुरु बाबाजी का यही मेसेज है कि हमने मनों की दीवारों को तोड़ना है पुल बानना है पुल बनना भी है और पुल बानना भी है स्वास्त्य की देखवाल है तू हेल्थ एक्जिविशन मिशन के समाजिक कार्यों को दर्शाती संत निरंकारी चेरिटेवल फाउंडेशन की गतिविधिया तथा मिशन के इतिहास को उकेरती देरंकारी प्रदर्शनी भी शर्धालूं के आकर्शन का किंद्र बनी हुई थी प्रतेक वर्ष दूर देशों से समागम में आने वाले काईरोप्रेक्टिक डॉक्टर्स की एक बड़ी टीम भी शर्धा लगन और निशकाम भाव से भक्तों की सेवाव में जुटी हुई थी है मैं अट हम एन बेलगिम एंट इस में इंड इस पाहरा लूंच ब्रते लूंच य फ्रहतान इंड्शनी गुटीज इस विवड को इन जविका वर इन्गान ऑंग्ष थी। झाल इस फबस्पम नेश अफ्वाब करया है. आ मैं करेंगे हैं व्रेम्सहें Oreo कि भूर जती का करेंगा है कि अवेश करत दो झार ब् Tube क मैं है? अजम उती अवर्यो चखे हैं कर वीच्ट कर दो It's Thumbna कर दोष्वाबस कि ए긴 कर दो में हैं और हम्हेल कि गोली है झाल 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 जाल को जाल को जो दो झाल का जाल ही, दो फिरे हैं कर दस्ossenाम करें में अस ँ lado, इस वालोस भार हो. इस के दुम आुफे हैं कि में अचाब इए केはले जांज सिर फिर्य sofber लैका रहता हैं कि AWESonden. इसमाल कि एञ एले आंडा हैं उति का Jeśli我 मैं किसी एंटनें सля, और ल में विर्टाम इस मिस्वार्ट्ट पना फिर्टार्ब का थेशारी इसे कहें भी लिए में इसारी खरी जुर्फ में भी घज़ वेटी अपर खोंगेान भी में लिएवाल को जैवने कि वीए तर विर Natal and I thought it would be a wonderful experience to be a part of and it is and it's very challenging too seeing a lot of different things that we don't normally see and seeing people really only once or twice is very different Hello, my name is Guido Weiss and I was born and raised in Germany but truly I'm a person living in this wonderful world and we're here to bring everything to break down the walls that differentiate and separate us and bring each other together through love and peace and truth and bringing peace, peace by peace Satguru Baba Ji के कृरपा से निरंकारी मिशन की ओर से जहां अनेको समाजिक कार किये जाते हैं वहीं सामुहिक शादियों के माध्यम से भेदभाव मिटा कर साधा जीवन उच्च विचार को जीवन में अपनाने पर जोर दिया जाता है तीसरे दिन के सत्संग कारिकरम में देर तक भक्ती भरे गीतों और व्याक्षानों की मधुरिम लड़ी सजी रही तेरे भगती का रंग है सालागा दिल में प्यार ही प्यार है जागा दिल में प्यार ही प्यार है जागा संथा जनाननों या ठिकानी हाजव काई येक सहीत्वासा नमूना आप्ञेला दिसुनियूत명 जैजह कारण युडश है कि या प्रतेक मानवाने या ठिकानी उपसी देरा प्रतेक महात्माने आपले जीवना मधे तत्वझा जाणलेला है जया तत्वा मुले ये विश्व बंधुत वहा अपुल की सा भाव आपलेया मना मदे यहू शक्तो कारण माझा दातानी जवा माझी जीप सावली दाते तेवा मी ती सहन करला तयार आहे माझा नखानी माझा शरीरा वरती एखादा ओर खड़ा उठ्थो माझा गरती लेखादा माझा बंधुत अपुल की आहे आत्मधा भाव आहे अपलेपना सा भाव आहे अनुकम्पा आहे त्यांचा विश्वशय भिशव वरती आहे चांचा सगल काई मी सवन करला तयारा है राम भगति रति नर और नारी सकल परमगति के अधिकारी कि वह मानाओ चाहे इस्त्री हो चाहे पुरुष हो यह मोख्ष परमगति का अधिकार रखता है लेकिन कैसे इसे राम की भगति करनी होगी इसे राम की भगति करनी भी होगी ओभी प्रेम पुरुवक और सासंगत राम तो बिना सद्गुरु के जाना नहीं जा सकता बिना सग्रू के सानिधि के प्राप्ति से इसे समझा नहीं जा सकता सासंगत वैसे भी भक्ती में प्रेम तो नहीं थी होता है एक बार यह संभव है कि सागर को एक बाल्टी में समेट ले लेकिन यह संभव नहीं है कि भक्ती बिना प्रेम के की जाए तो सासंगत अवतारवाडी में भी शेहन साजी ने फर्माया कि कहें अवतार है राजा जक्का है इश्वर से प्यार अधी तो वह मुक्त है यदि इश्वर से प्यार है तो सासंगत प्यार करना सिखा रहे हैं आज सद्गुरू मिटादू अधी राज किसे रौशनी वालो करता है इनसा इनसा सिनफरत दुनियाई चानेना सची अबादत धंग इबादत का सिकलादो बंदगी वालो रौशनी वालो रौशनी वालो भुड़े जाओं न्यानेश्वर महाराज मनतात कि हा सरवत्र सरवदे ही जया करवीता घातु नाही ते विश्वात्मक तुपाही चैतन नहीं एक कि मनताकchat जो सर्वत्र सर्व देहि, जो इश्युरा है, जो पाण्ड रंगा है, हाँ सर्वत्र सर्व जागे मद बरलेला है सर्वत्र सर्व देहिं, सर्वांचा देह मद यहा वसलेला है जाती धर्माचा करूना का अभिमान देती सत्गुरु शिक्वन तन्मन धनाचा मालक देती दाकुन मन्ति वापर करा प्रेम भावान मन्ति वापर करा प्रेम भावान अध्यानी अंधारा अध्यान दीपला वाईला अध्यानी अंधारा अध्यान दीपला वाईला आला हर देव बाबा साक्षात देव दाक वाईला अला हर देव बाबा साक्षात देव दाक वाईला संत निरंकरी मिशन हेक अध्यत्मिक जावरूती चे मिशन आहे धर्म, जात, वर्न, सांप्रदाई इत्यादीचा स्रुंकला तोडून परंपिता पर्मात्मेची ओलक करून घेने हे मनुष्य जन्माचे पर्मोच्य उद्दिष्ट असुन ते केवल वर्तमान सद्गुरुचा कृपा शिर्वादानेच गाटता यहुशकते असा मिशन चा ठाम विश्वासा हे परंपिता पर्मात्मेची अनुबतीच मानुव मात्रला विश्व बंदुत्वाचे धाग्या मदे गुंपु शकते ग्रहस्तास्रमात्राहुन सर्वकाली सर्वत्र इश्वराचे चिंतन करने हीच खरी ध्यानधार नासुन संतांची संगत करुण मानुव मात्राची शेवा करने हीच खरी इश्वर पुजा होई क्रिष्ण सुदा माजसनी भाई देतनाता क्रिष्ण सुदा माजसनी भाई देतनाता प्यार भरत सीरी राम जस भ्राता प्यार भरत सीरी राम जस भ्राता कैला उपकार हरी भाक्तन गय टोलिया में टोलिया में प्यार भरत जोलिया में प्यार भरत जोलिया में प्यार भरत जोलिया में प्यार भरत जोलिया में माधुरा स घोल देता माधुरा स घोल देता बाबाजी, तु बोलीया में, बोलीया में, प्यार भर्द जोलीया में मानवता धर्म खरा आहे मानवाचा व्यर्थ नको दवडू जन्म मानवाचा आनी होता धर्माची लोपला जगी धर्म सत्य एक जगती बाकी असे अधर्म सत्य एक जगती बाकी असे अधर्म सत्य एक जगती बाकी असे अधर्म धर्माची परीभाशा हो दर्माची परीभाशा हा सांग तो जगाला आला जगताला तार र्याला याने भगतीचा मला पुल दिला आला जगताला तार र्याला याने भगतीचा मला पुल दिला अनिया आध बाबाहर जिवजी बाहराद पाला तोत अनन देचाएथ या आध ही जगतीचा या भिंटी पाड़ाईता दो विशय है जा तो आसा बिंट कासा पड़ता है आध ही जग निर्मान केला प्रतिक मानुस घर वनुन रहतो है या भिंटी कोंच्या जवहे वाक्या एकला जेश नफरत इष्या चा भिंटी पाड़ा अंकारा चा भ्रह्मा चा भिंटी पाड़ा आनि प्रत रेधामदे शांगित लाँ कि मनोड़ भाव आध हा समर्थ सद्गुरू मन तो कुछ भी बन मुबावे के देकिन पएदे तू इंसान बन साविरारु संतरी गेarnवनी डिडिदे हक्तर मन दल्ली जोती निल प्यळगिदे अक्तर मन दल्ली जोती निल प्यळगिदे नरजन्म वन्नू पावन माडिदे पानव नागुव मार्गव तोरिदे परमेष्वरा जगदीष्वरा परमेष्वरा जगदीष्वरा परदे बरिता घंते दीरा परदे सथ गुरु आंद दुनिया होत्ते सारे ही संसार लई सत्गुरु आंदे दुनिया होते केवल परुपकार लई सासंग जी सत्गुरु एक खुली आवाज देता है एक पैगाम देता है कि जो इस मालिक को जानना चाहता है वो जान सकता है कोई सरत नहीं है कोई रुकावट नहीं है केवल एक सर जुकाने की देर है सत्गुरु के सर्ण में पूरा मुर्षद क्योंकि पूरे मुर्षद के बिना इसको जानना संभब नहीं है पूरा मुर्षद मिले है मैनू आना जाना मुक गया पूरे मुर्षद की किरपा से ही सात्मा का आने जाने का जो यात्रा है वो खत्म होती है और इसी के लिए सारा परियास किया जाता है पूछते ना थे कभी जो हाल दिल मेरा जगत कर रहे है वो सलाम आपसे मिलने के बाद कर रहे है वो सलाम आपसे मिलने के बाद गम से अब के सा कलाम आपसे मिलने के बाद मिल गई खुशिया तरवाद आपसे मिलने के बाद गरुबाब भाद्यव सियोजी माराजन चासीम कुरुपे ने या संत समागम चानन दो तुम यामे घेताओ जूना मद्य सत्चंग लाफार महत्वाहे दशी सत्चंग करनार दशी जूना मद्य रंग तेनार सत्चंग आने आपली बुद्धी जागरुथ हते आनी आपले विचार सकरात्मक बनताथ मनुनाच संतमाथमे देखिल आपलाला समझावताथ बीन सत्चंग विवेक ना होय आपला विवेक मन्जेच आपली बुद्धी जागरुथ नेमी कन्या साथी आपलाला सत्संग के लिपाईजे मनुन आपला मनात वाइट विचारेत नहीं नहीं मी सांगले विचारेत ताथ जसे, प्रेम, दम्रता, सहन शिलता, विशालता ये दिव्य गुन आपला मनाते ताथ आनि मनुन ज संतमात में मनताथ की सत्संग वो गंगा है इसमें जो नहाते है पापी से पापी भी पावड हो जाते है सत्सक्राइब आपला मना अनिये वात ज्यान याध्याना मुले आत्मी सहादो महान याध्याना मुले आत्मी नहाले महान याध्याना मुले आत्मी नहाले महान याँ सम्षादी होते मलिन माझेवन आवगूणाने बरले ले सारे दिल होते कूणुणी वंदने दिल मुक्ती जिला जादा वोते हाद होते मलिन माझेवन नान जान बीरात मीसी स्वालया है नान जान बीरात मीसी लाöh रूवाह बीज साहु नहीं भी साइंट भी अेजु से यह झाल करें ऐसे दोड़ति हे ग्रॹे धिए से अभे शेल्ट उटेसğin दियों अदोर्ट इंध्यस्दै घाल सम्तान muss all those brothers and sisters who come to the Santhi Nankari mission and attend these holy congregations for the first time, they say, what is different that Santhi Nankari mission is doing? There is nothing different. All we are doing is, His Holiness Sadguru Baba Hadir Singh Dhi Maharaj is making everyone realize, is giving the God knowledge and under His flagship, the mission is taking the teachings of those saints in every nook and corner of the world. That's the simple thing that the mission is doing. अब दिहें भाल तुमानू एक छीन अंदर पाजाओ। एक छीन अंदर पाजाओ। तनमान धन्दा मान त्याओ। तनमान धन्दा मान त्याओ। शर्ण गुरुदी आजाओ। शर्ण गुरुदी आजाओ। शर्ण जियाओ। होना रेये यहुआ नहीं सद्जुरुशी शर्ण समर्णी कि सद्जुरु विंद्जी सर्वत्वा रह नहीं अध्यान प्राणी प्रवाही वहत चीगेले न्यान विरहित जेजे केले जनमा सी मोल जाले अणि मनुनी सद्गुरुची पावुले सद्रूड धरावित दरकामी या मनुष्य जनमा मदे यह परमात्मेची प्राप्ति न करता जरी भक्ति केली तरी ती भक्तियाम चा जन्म मरनाचा ती क्यों प्रोक्ति फ्राप्ति अनि भ्रमात्मेची प्रौक्ति यह मनुष्य जनमाात्मा ममसे मरता साथ संगजी जानाईच एब lie啊 के वाज सद्गुरु कुरुपे ने सत्क्राइब मानव जीवन ने आस्वर्ग बनावे आहुंकारिने आनिरनकार बनावे ओमारा सत्कुरु नानाम वगर्गम तो नतीरे कोई कोई नतीरे कोई कोई नतीरे कोई कोई नतीरे जीवन को सफल करने के लिए आया है वो सफल करने की बात यहां पर हो रही है क्योंकि इंसान का जिस तरह से दास कह रहा है कि पूरा तन पूरी बाड़ी एक एक अव्यव रमायन में भी इस बात का जिक्र होता है जेने इकरह राम गुणगाना जीय सोदादुर जीय समाना jyव प्रवु प्रमात्मा का गुणगान नहीं करती है गुरु का शुकर नहीं करती है वो जीव मेंड़क की तरह है वो जिंदगी बढ़ टर टर तो कर सकती है लेकिन गु तो मोर के पंग के उपर बनी हुई आख के समाने जिसका कोई मोल नहीं है जमाने में हैं नफरत की जमातें जिस तरफ देखो पढ़ाने में हैं नफरत की जमातें जिस तरफ देखो पढ़ाने को पढ़ाने को महबत की किताब आये हो आये हो करम है आप का ये ला जवाब आये हो आये हो महरबाहों के जो हम पे तरफ देखो तरफ देखो पढ़ाने को महबत की किताब आये हो आये हो आये हो जोले कर सब रहे हमेशा सद्गूरू ऐसी कला सिखा दे जो आरों के दर्द बढ़ाए जो आरों के दर्द बढ़ाए ऐसी कड़वा हट को मिटा दे नफुरत अपने आप मिटेगी जो हम प्यार को और बढ़ा दे अंदर बाहर प्यारी ही प्यार हो प्यारी का ऐसा जर्ना बाहाद है दिल में महबत कीलों जलाकर जीवन पाक बनाते जाए नफरत भेर की तोड़ दिवारें प्यारे के पूले बनाते राए हर दिल के कोने कोने में जब भी प्रेम का पहरा होगा नफरत अंदी गुंगी होगी वैर भी कान से बाहरा होगा हर दिल के कोने में जब भी प्रेम का पहरा होगा नफरत अंदी गुंगी होगी वैर भी कान से पहरा होगा अमनों चैन रहेंगे हर सु खिला हुआ हर चहरा होगा इसी तरह से इसी तरह से कुल का फिर तो दिरुष्ट शुनेरा होगा ये सपना साकार तभोगा जब गुरु बच्चन अमल में लाते जाएं नफरत वायर की तोड़े दिवारे प्यार के पूल पनाते जाएं प्यार के पूल के पूल हाह किंदू मुष्लीक शीक ज्यीजा प्रभु सर्वांचा एक मना तर्ति आकाश तर्ति आकाश जंडर सुर्या थांगा कउंट्या पंथाचे प्षू पक्षी वक्ष वन्ली सुगन मनुहार पुष्मान चे क्या बाते है आपना अपना आपना अपना आपना मावली चा संगना एकाया पाद पार हम्हें सब्सक्राइब रावन रुपी या मानवाला धर्म प्राण देश्या बिंतिन्नी केले बंदी आजे या मानवाला स्थान धर्मना दशा ननाचा हिंस्र मुखवटा बदलू शके स्थान धर्मना दशा ननाचा हिंस्र मुखवटा बदलू शके हिंदु मुस्लिम ना सीख हिसाई फक्त मानोस्तो प्रानास मुके मानवता विनानाई दूजा धर्म हाच संदेशाता देत जाओ वेर द्शाचा पाड़ू नभिंती प्रेमा चे पुल बांदत जाओ प्रेमा चे पुल बांदत जाओ बड़े भाग से मानो जीवन क्या इस पर कभी तू सोचा है मानो वाला जीवन पाकर मानो वाला जीवन पाकर क्या किसी का यांसू पोचा है या इन स्वासों के बलबूते या इन स्वासों के बलबूते हक औरों का दबोचा है बिचार किया गर नहीं तो समझो आगे बहुत ही लोचा है मानो जीवन का महत्तो समझ कर इसकी सान बढ़ाते जाए नफरत बैर की तोड़ दिवारे प्यार के पुल बनाते जाएं प्यार के पुल बनाते जाएं दर्तिवार प्रेम वसावे है विष्वची मजे घर अचावे है विष्वची माजे घर अचावे है मागिल साथु संतान चा सोपन अधूर आईल या अच्ए जीए वपत्वान्तति नयां पाहले है प्यों जोले जात्या ए Standing Smook दोग पुल बना भूटे चाएं मानाशी जोड़ लाजाता है, काई बात है, वावा, सुंदर, सुंदर, जिता मानव तेला भाव है, एकत वाचा ठाव है, अवास एक प्रेमाचा गाव है, अरे बावनो निरंकाली समा कमेश्टर त्याचा नाव है, फिर होगा पुल प्यार का तब ही, सद भाव भरी बुन य अगर हो, और इंसा, जब इंसा को देखे, प्रीत प्यार से भरी नजर हो, जहन शीलता और नम्रता, और मिल वरतन की नेक डगर हो, अमन शांती हो कायम जग में, बंधूत भरा हर गावं शहर हो, और घटगट जले ग्यान का दीपक, घटगट जले ग्यान का दीपक, मन का अंधियार मिटाते जाएं, नफरत वैर की तोड़ दिवारें, प्यार के भूल बनाते जाएं अपने के हर समय टोला, जीवन कैसे जीयत बाटा, जीवन कैसे जीयत बाटा, एक एतनी प्यार से तोला, अरे बात मराठी में अब समझा, तिल गुड़ खाके गोड़ गोड़ बोला, अरे बतिये से तो बात बढ़े ले, हर दम बोल सम्हालल जाए, नफरत वैर की तोड़ दिवारें, प्यार कपूल बनावल जाए, प्यार कपूल बनावल जाए, नफरतों की जंग है, मनुस्यता भी दंग, क्यों बिनास का तरंग, तू बढ़ाता है आदमी, क्यों लहू है तेरी प्यास जिस से सिद्ध है बिनास, ऐसी प्यास के लिए है क्यों बेता वो आदमी, आज वक्त की पुकार करता जा तू सबसे प्यार, बैहे प्यार की हिदार इस धरा पे आदमी, प्यार की हिदार इस धरा पे आदमी, सिमा जल नस्ता देशा चा जगे सारे एक अस्ते, सिमा उलांडून बक्ता करड़े, जगे किती सुंदर दिस्ते, जगे किती सुंदर दिस्ते, देश भाचा जरियासल्या भिन्न, मानो मनूनी आहोत एक, बाद विवात, तक्रारी मग, मनात का अंता अनेक, मनात का अंता अनेक, जखमे वरली, अहो जखमे वरली, खपली न काडता, जखमे वर मलम लावत जाओ, वेर्द वेशाचा पाड़ुन भिंती, प्रेमाचे पुल्मांदत जाओ, प्रेमाचे पुल्मांदत जाओ, खरकी छत कायम रखने को, चार दिवारे हो लाजिम है, पर दिल के भीतर दिवारे यूही ना हम लाते जाओ, बाहर चाहे दीप जले हो, धूप खिली हो, हवा चली हो, खिड़की दर्वाजे हो, बंद तो, तिमिर में ठोकर खाते जाओ, अंदकार में भरम है पलते, रसी साप नजर आती है, ऐसा ना हो, अपने ही साए से हम घबराते जाओ, ज्यान का सूरज उदे हुआ है, पहला है जहो और उजाला, उठें, जागें, समा यही है, बाद में ना बस्ताते जाए, अपने निज्वरूप को जाने, अपनी असलियत पहचाने, अपने निज्वरूप को जाने, अपनी असलियत पहचाने, नफरत वेर की तोड़ दिव जानरें प्यार के पुल बनाते जाये है प्यार के भुठाट्या तु निरमि लेला सुरुष्टी क्यो लुए क्यूरा प्रवास मले तुम ले तुमचा निरमी ती सारहेज ग्रेट अहात महारां। कारण पाखरो कोंट्या ही फांदीवर घर्टी बांधू शक्ताथ आणी जाडव कुटे फळवाटता नारेशन कारण गोगता ब्रहमर कोंट्या ही फुलाचा सुगंद गेवु शक्ताथ आणी मासे पासपोर्ट शिवाई विदेशात पोहच जाताथ पन मानवाने विभाग लेला जगाची एक वेगली शोकांती का आहे जे पर्मनेंट वाटते तीतर एकांके का आहे कारण मानवते चा तराजू मधे आपली किम्मत ने का हे कारण मानवते चा तराजू मधे आपली किम्मत ने का हे जो परेंत या शुन्या बरोबर तुझा एक तवाचा एक आहे मग आशीश दे आशीश दे तुला जसा जग दिसत तसा समानते चा जग दिसाव तुझा नम्रता में वागन माझा वरतना मधे आशाव तरहदों पर खड़ी कटिली दिवारों ने हमेशा खून ही बहाया है वहीं दो देशों के बीच बने पुलों ने फूलों से किया है स्वागत रास्तों को महकाया है लेकिन इस बात को आज का इंसान समस्ता क्यों नहीं है क्यों नहीं लेकिन इस बात को आज का इंसान समस्ता क्यों नहीं है अरे प्यार मुहबत वाला रास्ता इसे जचता क्यों नहीं है मानों की इसी नकारात्मक सोच को बदलने के लिए चल रहा है एक अभियान चल रहा है एक अभियान सद्गूर की किरपा से करोडों दिलों में एक नहीं करोडों दिलों में प्यार मुहबत के पुल का हो रहा है निर्मार कि सद्गूर की किरपा से करोडों दिलों में प्यार मुहबत के पुल का हो रहा है निर्मार जहां ध्वस्त हो रही है जाति धर्म रंग नसल खान पान बोली भाशा की दिवारें जहां द्वस्त हो रही है जाति धर्म रंग नसल खान पान बोली भाशा की दिवारें जहां दिलों में बह रही है विश्व बंधुत की बहारें नफरत और वेर की दिवार हो जा अब तु खबरदार हो जा अब तु खबरदार क्योंकि वक्त के मालिक ने इस बार संसार के हाथों में शास्त्र नहीं यथार्थ थमाया है और धाई अक्षर प्रेम की परिवाशा को सही सही समझाया है और इसी धाई अक्षर के मर्म को जानने वाला पंडित प्रेम ओढ़ता है प्रेम बिछाता है प्रेम पीता है प्रेम खाता है और जब कभी और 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 जब कभी मन वचन कर्म से कुछ कि यह गरके दिखाता है तो बस प्रेम का पुल बनाता है नुगे भूली था करता है या बाबाजी आपने जागरत कि आए कई O ce अपनी तो सरानाम हम नहीं लगे में जिसे हमें हमें और वायर विरोध नफरत के साथ संगत दिवारें खड़ी हो सकती हैं आपने धो में कहा कि आपने सदा नमर्ता धारो मन में ये सद्गुरु का कहना है शीश जुका कर जग में चलना ये संत जनों का गहना है उसे ही साथ संगत ये वैर नफरत की दिवारें जो चाहते हैं सद्गुरु ह ताक्त निहा, ओ, ताक्त निहा, प्रह्म साक्षाकार करन्या होता, मानवात्या करन्या होता ताक्त निहा, प्रह्म साक्षाकार करन्या होता अप्राक्त निहाए ताक्त निहां दो आपक्त निहां अरे पिट विहा, वेरे तिरजकार तेहर जुकीती सत्गुर मेरे बदला नहीं चुका सकदा कहे अवतार गुरुदा कर्जा जनम जनम नहीं ला सकदा this grace that this Satguru has bestowed upon me I can never pay that back, I am indebted to this Satguru I may be reborn, I may be born again and born again but I can never repay back this Satguru and why can I not repay back this Satguru what is so special about this Satguru He has shown me this Nirankar, He has shown me this Almighty He has shown me the source where I come from you know we go to work, we go to school, we obtain an education we have family, we're in a household so why do we run around, what do we want and the brother alluded to the fact that all we want is happiness so then when I want happiness, where do I look for happiness I look for happiness outside of myself I look for happiness in relationships I look for happiness in education I look for happiness in big houses I look for happiness in cars but in fact that happiness is hidden within me every soul, every one of us who is born in a body here we already have those, what they say the gunas of happiness within ourselves we are already peace, we are already happy we are already bliss but in this world we forget what we are and it's the Satguru who is showing us what we are the gift of love, the song of life the gift of love, the song of life let us all sing, let us enjoy every moment celebration let's thank the Lord let us rejoice the gift of love, the song of life the gift of love, the song of life let us all sing, let us enjoy every moment celebration every moment celebration let us thank the Lord let us rejoice the gift of love, the song of life the gift of love, the song of life the gift of love, the song of life our Lord the grace of love we sing one, the gift of love but my God says my God first let us sit and see when we look even before you can see in our eyes there cannot be a spiritual to the truth of life we will not become a spiritual then how will the life change in our world wherever we go people come from from heart and mind from being lots of things they are too the situation yet there are too things have not they are too Renani सुख्य जीवन कौन सीते हैं जिनके जीवन में बाता जाता है वह हर हाल में फ़िखिवार हं जीते है है दो में इसा पुरन सद्षान सद्गुरु आया इस करके महराज हम आप यह है करत हूं यह कुछ मुरुषी बजावे, मुरुषी बजावे, मुरुषी बजावे, रूपधानाशी बजावे, रूपधानाशी बजावे, रूपधानाशी बजावे, आप आप भेटे देवा, गुरुषी बजावे, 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 वेदों में बात कि, जो वेदों में धानना कि, जो वेदों में संकल्पना कि, नराज जम नराजे इसी, तो दंडो नच दांडी का धर्मेने व प्रजा रक्षन तीसम परस परे, ऐसे राज की संकल्पना, ऐसे देश की संकल्पना, ऐसे विश्व की संकल्पना, जिस विश्व में जिस देश में राज करने वाला राजा नहीं और राज करा के रहनी वाली कोई प्रजा भी नहीं ऐसे देश की संकलपना जिस देश में पुलिस भी नहीं पुलिस की आवश्यक्ता ही नहीं क्योंकि वहां कोई चोर नहीं कोई डाकू नहीं कोई लिटेरा नहीं ऐसी अवस् बुरू बीना मुक्ति छाइना, वेदर शास्ति मलेचए। बुरू बीना मुक्ति छाइना, वेदर शास्ति मलेचए। मायारूपी सहेजाएको, सुनीले तैने चाइए। माया रूपी संसार तो, सुख ये तैरा हर्चन पूरा गर्चायो, सबई संसार ले पूरा गर्चायो, सबई संसार ले एक सद्गुरु का ही हाथ होता है जो सारे कार्यक शंपन्न होते हैं इसके अलाएवे ना कोई दूसरा सक्ती है ना कोई दूसरा आस्रा और सहाराई है कहते हैं कि अज भी तेरा आसरा कल भी तेरी आस नित नित तेरा आसरा छे रितुआ बारा मास तीन लोक नो खंड में गुरु से बड़ा न कोई करता करे न कर सके गुरु करे सो होए महापुर्शों ने जो बोले हैं एथार्थ बचन बोले हैं कि उमाधार योसित की नाई कहते हैं कि सबको चलाने वाला सबको हिलाने डूनाने वाला योसित की नाई कट फुतली के तरह से सब ही नचावत राम गुसाई सबको ये चलाने और नचाने वाला एक सच्चे सहावी है राम किन चाहा सोई होई करे अन्यता अस नहीं कोई ऐसा कोई पैदा ही नहीं हुआ कि जो इनके इक्षा के बृद्ध कुछ काम हो जावे या कर ले Just to join in with those who have conveyed their thanks for the administration here to the administration here for the setup of this Mumbais Magam I would particularly like to thank the chiropractic doctors who are here the other doctors who have joined them who have offered their services not just this year but for so many years in both Delhi and in Mumbai that they travel on their own expense they take out times from their busy schedules to be here and offer their services so a huge round of applause for them thank you very much and whenever I've had the chance to speak to any of them what they convey or when I follow their Twitter accounts or see their Facebook walls the immense gratitude that they have for having this opportunity to serve and the pleasure they have they take back from meeting so many people who simply have a thankfulness in their heart that they have been able to share or to assist any elements that they have so really from the core of my heart on behalf of the Sanukari Mandal I'd like to really truly thank you you know when I come to the mission this is my third mission and I've been all over the world lecturing and I have not felt one place that I feel more at home than here at Nirikari Mission the idea of oneness of building bridges piece by piece when you see the idea that Babaji is spreading throughout the world this is what we have to rally around they're talking about the whole human race there's no colors white, black, green, yellow, red there's no religions it's all of us together and when you see this idea there's no greater idea that I know of that we can actually single-handedly and together make a change in this world and I believe that's what we're here for is to make a change Saree Jag Me Aaman Ho Aaman Saree Jag Me Aaman Ho Aaman Saree Jag Me Aaman Ho Aaman मेरे दाता अमन हो अमन मेरे दुग में अमन हो अमन अदमी ना रहा अदमी अदमीयत कहीं खो गई इसकदर है अधेरा बढ़ा हर कोई मागता रोशनी ऐसे हालात में क्या जड़े उमीदों की दिलों में किरन मेरे दाता अमन हो अमन सारे जग में अमन हो अमन मेरे मौलिक अमन हो अमन सारे जग में अमन हो अमन सत्संग कारिक्रम के अंतिम दौर में समस्त जन सम्हों को भक्ती और प्रेम का संदेश देते हुए दया सिंदू सद्गुरु ने फर्माया सत्संगत जी प्यार से कहना सत्संगत आज 59 में महराष्ट्रा के तीसरे दिन इसी प्रकार से अनंद में इबातावरन जो बना हुआ है जहां पर दर्शनों के लाव हो रहे हैं वहां पर मदुर यथार्थ बचन शर्वन करने को मिल रहे हैं जहां पर अनेको प्रकार के फूलों की खूबसूरती और सुगंद की महसूसियत हम कर रहे हैं जैसे एक गुलदस्ता होता है गुलदस्ते में भिन भिन परकार के फूल होते हैं और वो फूलों का ऐसा मिश्रण जो उनका इस परकार से एक कत्व के रूप में इसा एक सुगंदी सुगंद महसूस हो रही है इसलिए फूल कहना ही पड़ेगा यह सबी सुगंदर फूल यहां पर उपस्ते थैं क्योंकि हम सुगंद महसूस कर रहे हैं वो fragrance हमें मिल रही है वो खुशबू हमें मिल रही है वो खुशबू प्यार भक्ति फ्रेम के है तो इस प्रकार से ये महकता हुआ वातावरन यहां पर ये बना हुआ है और यहां पर फूलों का ही जिक्र हो रहा है बेशक कांटों का जिक्र भी हो रहा है दिवारों का जिक्र भी हो रहा है लेकिन केंद्रित हो रहे हैं फूलों के उपर, बिजिस के उपर, फूलों के उपर क्योंकि जब इस प्रकार से हम अपने आपको उस तरफ बढ़ाते चले जाते हैं जो शहनशा बावावतार सिंजी ने हमें कब से ये पाठ पढ़ाया ये हमें सीख दी कि अपनी लकीर बड़ी करने अपनी बड़ी लकीर हो जाएगी तो दूसरी अपने आप ही छोटी हो जाएगी इसी प्रकार से बेशक दिवारों और दिवारों को गिराने की बात हो रही है लेकिन केंदरित होने के लिए ये कहा जा रहा है कि हम उस निर्मान की तरफ चलें और निर्मान की तरफ बढ़ेंगे तो वो दिवारें अपने आप धुमिल होती चली जाएंगी और दास को बैठे बैठे क्योंकि लगातार वाल्स और बिजिस का जिकर हो रहा है तो ऐसे ही ध्यान आया बैठे बैठे अभी कि एक तो है दिवार है और दिवार को गिराना है और दूसरी तरफ पुल की बात हो रही है तो वही ध्यान आया कि एक ओवर बिजिस भी तो बनते हैं शेहरों में सडकों के रेलवे क्रॉसिंग के उपर बिजी इंटर्सेक्शन के उपर तो इसी तरह से अगर दिवार है भी तो उसी के उपर से ही पुल क्यों ना गुजार दिया जाए तांकि अपने आप ही वो दिवार होते वो भी नहीं रहेगी क्योंकि वो सादन मिल गया ज्यादा वो थोड़े लेकर बुल्डोजर लेकर वो दिवार को गिराने की जुरूरत नहीं एक डिस्ट्राक्टिव की तरफ नहीं गए डिस्ट्राक्शन की तरफ नहीं गए बनाने की तरफ गए लकीर अपनी बड़ी करने की तरफ बड़े हैं बनने के लिए क्या कि हम खुद एक ऐसे मुझसमे बने प्यार के मुझसमे बने आदमियत इंसानियत की सुंदर पहचान बने जया करुणा के भाव से युगत हो प्रेम भाव से युगत हो तो जहां पर हम बने वहाँ पर बनाने में लग जाएं और बनाने का मतलब सवारने का सवरो और सवारो सवरना और सवारना इस परकार से ये संतों महातमाओं ने ये युगो युगों से यही बात हर इंसान को समझाने के प्रयास किये हैं बार बार इसी बात के उपर जोर दिया है, कि ये सारे ही बंदे, ये प्रबु के बंदे हैं, सारे ही इनसान, भिन भिन भाशाओं वाले, भिन भिन पहरावों वाले, भिन भिन संस्कृतियों वाले, लेकिन एक ही एक मटि के बने हुए है, पांक ततों के बने हुए है, एक फाइव कामन अलीमेंस के बने हुए है, जिसके बारे में कभीर जी जैसे संतों ने कहा कि माटी एक अनेक भांतिगर साजी साजन हारे कि मटी एक है ये पांच तत्व के रूप में मटी एक ही है लेकिन माटी एक अनेक की भांतिगर अनेको रूप दे दिये हैं इसी मटी को इसी मटी से सुराही भी बना डाली इसी मटी से गागर भी बना डाली इसी मट्टी से कैसी मूर्तियां बना डाली तो मट्टी तो वही जैसे का है कि लोहा तो एक है घड़ने में है भेद ताई का बखतर बने और ताई की शमशेर कि एक ही लोहा है शील्ड या ढाल भी उसी से बन रही है और शमशेर तलवार भी उसी लोहे से बन रही है इसी तरह से माट्टी एक अनेक भांति कर साजी साजन हारे ना किछ पोच माट्टी के भांडे ना किछ पोच कुमारे और केवल मट्टी ही एक नहीं है कुमभार भी एक ही है जिसने ये सारी कृतियां बनाई है जिस मट्टी का इस्तमाल किया है उस मट्टी का इस्तमाल करके नाना रूप घड़े है तो ये कुमहार भी तो वही है तो कुमहार भी एक ही है इसी एक ने ही ये सारी सिजना की है तो यहां पर कुमहार ये परमात्मा इश्वर ये निराकार है जो सारी काइनात का मालिक है जिसकी ये सारी रचना है ये सारी स्रिष्टी है ये सारी यूनिवर्स है जिसने ये सारी रचना बनाई है इसी की अंश आत्मा के रूप में हर घट में बस रही है यानि कि केवल पांच तत्वी नहीं केवल एक कुम्हारी नहीं किसी ओवर सोल की अनिश हैं ये हर घट में बसती है तो इस लिहाओ से जैसे वो मटी की मिसार दी लोहे की मिसार दी सोने की मिसाल अक्सर हम सुनते हैं कि सोने से कितने जेवर बनते हैं, हाथ के कंगन भी बनते हैं, कान की बालियां भी बनते हैं, जैसे यहाई माराश्टा में महापुशो ने इस परकार से ये भाव रखे हैं, कि कल सोने नाना लेने, एक ही सोना है, नाना परकार के ऐसे आभुशन है, और एक बाली अन बुगड़े के एक बाली कान की और जो भी ऐसे जेवर हैं उसी सोने से बने वए हैं और फिर कपड़े की बात करते हैं कपड़े की बात करते हैं के एकज सूत नाना पूत चोली अन लुगड़े तो इस प्रकार से ऐसी एक कपड़े से धागे से नाना प्रकार के वस्त्र बनते हैं तो कहने का भाव क्या है कल भी महापुष वो मिसाल दे रहे थे जो बावा गुरुवचन सिंग जी भी अक्सर दिया करते थे केक हलवाई की दुगान पर हम स्वीट शॉप पे जाते हैं मिठाई लेने जाते हैं तो अक्सर बच्चे जाते हैं मिठाई लेने के लिए और वो हलवाई जो है वो ऐसी आकरितियों का रूप दे देता है उस मिठाई को एक बर्फी ले लो तो वो बर्फी को कोई घोड़े का रूप दे देता है कोई हाथी का रूप दे देता है कोई और रूप दे देता है तो वहाँ पर वो बच्चे मांग करते हैं कि इस परकार से ये मुझे ये मिठाई दे दो ये हाथी दे दो ये घोड़ा दे दो लेकिन बच्चों के लिहाज से तो वो हाथी घोड़ा है जरूर लेकिन जो हलवाई है जो वो बेच रहा है मिठाई उसके लिए तो वो मिठाई ही है और वो एक जैसा ही दोनों का मोल डाल रहा है ये नहीं है कि घोड़े का रूप है तो ये महंगा है और दूसरा सस्ता है तो इसी प्रकार से यहां पर कितनी भी मिसालें दी जाएं ये सब इसी तरफ इशारा करती हैं एक की तरफ इशारा करती हैं इसलिए एक एकत्व, one और oneness एक की बात हो रही है एक के साथ जुडने की बात हो रही है एक ऐसी दृष्टी बनाने की बात हो रही है जुवालिटी और दूजा भाव समाथ करने की बात हो रही है कि केवल एक ही नजर आए एक ही नजर आए इसकी उपस्तिती एक करके नजर आए अब विभाजित जिसका कोई विभाजन नहीं है एक ऐसा परमस्तित ये निराकार पार्वं परमात्वा जिसको हम बांट नहीं सकते हैं धर्ती के टुकडे हम बांटते हैं कितने टुकडों में ये धर्ती बट गई कितने ही मुल्क बन गए कितनी प्रांते बन गई कितना कुछ हमने हद्दे और सरहद्दे बना डाली लेकिन धर्ती तो एक ही है जो मालिक ने इस धर्ती पे हमें जनम दिया ये एक ही धर्ती है इसी धर्ती के हम वासी हैं इसी प्रकार से ये बखेड़े हमारे इंसानों के ये बंदों के रूब में जो अब हम कितने कितने कारण खड़े करके जगड़ते हैं, लड़ते हैं, मरते हैं एक दूसरे को नीचा दिखाते हैं, एक दूसरे को नीचा मानते हैं जूठे अभिमान में रहते हैं, संकेंडताओं में पलते हैं तो उसका कारण यही है कि इस एक परमस्थित निराकार इस परमात माईश्य और ओल प्रिवेडिंग गॉड इसको हम अपने जीवन में लाते नहीं हैं इसको शरीक नहीं करते हैं इसको शामिल नहीं करते हैं और जब तक ये शामिल नहीं होता तब तक हमारे बखेड़े खतम नहीं होते हैं और जब जब भी ये खतम हुए हैं इस एक को लाने से ही हुए हैं जब इस एक को जीवन में ले आते हैं तो बखेडे खतम हो जाते हैं तो इसलिए आप भी इस एक और वननेस की बात कर रहे हैं कि एक और एक कत्व कि एक नूर है सब के अंदर नार है चाहे नारी है ब्रहमन खत्री वैश अरीजन इकी खलकल सारी है तो इस परकार से ये एक ही बसता है हर घट में बसता है कंकं में बसता है यही एक कंकं में भी है घट घट में भी है इसलिए किसी का बुरा क्या मांगना किसी के साथ बुराई क्या करनी ये फिर कभी भी जहन में ये भाव पैदा ही नहीं होते हैं ये मन में ये भाव यह उपज़ ही नहीं इनकी होती है यह उपज़ते ही नहीं है यह पैदा ही नहीं होते है क्योंकि वो एक अवस्था बन गई है इस मालिक को हम जीवन में ले आएं है और इसी एक को ही हम घटगट में देख रहे हैं, कंकंड में देख रहे हैं और जिव महंदी के पात में लाली लखी ना जाए जैसे का है कि एक महंदी जो है, ये किस परकार से पात पात उसमें पत्व में बसी हुई है लेकिन जो उसके उपर जतन करता है और फिर उसी से लाली प्राप्त हो जाती है इसी प्रकार से जब इस एक की प्राप्ती हो जाती है तो वास्विक्ता में हमारे भी तमाम ये दूरियां समप्त हो जाती है क्योंकि ये बीच में ये जरिया एक सादन जो ये बीच में आजाता है और जो जोडने का काम करता है और इसी के कारण हम जुड़ जाते हैं क्योंकि ये महापुर्श संत जनों ने हमेशा एक को ही जीवन का अधार बताया है इसी एक से कल्यान होता है जीवन में ये बताया है इसलिए इस एक परमात्मा इशर एक निराकार अकाल पुरक इस रमेहुए राम के साथ नाता जोडने की बात हो रही है का कि हर इनसान जो है वो प्यार से खलूस के साथ इस सफर को तै करे और कोई जल्मों से तम ना हो कोई वैर वास्ते ना हो और इस प्रकार से सारे मिल जूलकर ये जीवन के सफर को तै करे जो सीमित सा सफर है जैसे कल भी जिकर हुआ परसो भी जिकर हुआ कि ये सीमित से स्वांस हमारे पास है और वो पंक्ती पीछे जब North America की यात्रा हुई तो उस वक्त भी दास ने एक स्थान पर ये पंक्ती पड़ी और वो पंक्ती एक गाना है जो एक मूवी में आया था 70's में तो उसकी एक पंक्ती है जिस पंक्ती में लिखने वाले ने लिखा और गाने वाले ने गाया कि गालो मुस्कुरालो मेफिले सजालो क्या जाने कल कोई साती छूट जाए जीवन की डोर बड़ी कमजोर क्या जाने कहां तूट जाए तो इस प्रकार से ये डोर बड़ी कच्ची डोर है ये कहां पर तूट जाए कुछ पता नहीं है तो इसलिए एक एक पल जीवन का वो हमारा प्यार से बीट जाए तांकि बार दुमें कोई रिपेंटेंस भी ना हो कि काश मैं उसको इस तरह से सुन्दर ढंक से पेश आ जारता कहीं पर भी वो कमीना जीवन भर खटकती रहे अभी मौका है अभी एक ऐसा दातार ने अवसर दिया है कि हम इस परकार से प्यार का नाता जोड लें प्यार का संबंद बना लें और वो संबंद तभी बनते हैं जब यही एक परमात्मा जिसको प्यार का स्रोत भी कहा गया है प्यार का रूप भी कहा गया है कि इस रोत भी यही है और इसका रूप भी प्रेम के रूप में ही है यह प्रेम ही है Love is God We often say that love is God and God is love तो यह प्यार ही है यह प्रेम ही है और अगर इनसान और इनसान के दर्मयान प्रेम तो इसका मतलव के बीच में परमात्मा रूपी प्रेम को हम लाए हुए हैं सबी ये प्रेम है क्योंकि यही तो प्रेम का रूप है यही प्रेम का अधार है इसलिए धाई अक्षर प्रेम के कवी सजनों ने भी किस कदर सुन्दर ढंक से वो पेश किया कि वाके ये धाई अक्षर प्रेम के पड़े सो पंडित होए कि ये प्रेम भाव जो है ये हमारे हिर्दे में बस जाए तो हम पंडित हो जाएंगे हम सचे पुजारी हो जाएंगे हम सचे अबादत करने वाले हो जाएंगे हम सचे मुसल्मान हो जाएंगे हम सचे इसाई हो जाएंगे हम सचे सिख यहुदी हो जाएंगे अगर ये प्रेम है तो इसलिए हर हिर्दे में ये प्रेम बस जाए यही एक प्राथना यही एक शुब कामना की जा रही है और इसी के उपर अधारत ये संदेश दिया जा रहा है तां कि हर इनसान जो है इस प्यार को बढ़ावा दे इस प्रेम भाव से युक्त रहे और प्यार की दौलत बांटा चला जाए प्यार के भागीदार उनों को भी बनाता चला जाए ये प्यार के बगार जो धरती सूखी सी महसूस हो रही है एक कोरी सी मैसूस हो रही है ऐसी धरती कि ओपर अगर हर्याली सही मेनों में आनी है तो इसी प्यार के कारण आनी है वरनात ये सुखा पन और रूखा पन ही है जहांपर घृणा और नफर जलन रूपी कांटे ही कांटे है लेकिन फूल नहीं है प्यार रूपी ये फूल नहीं है प्यार रूपी ये सुगंद नहीं है प्यार रूपी ये ठंडी फुहार नहीं है तो फिर यहाँ पर तपशी है रूखा पन है सूखा पन है तो इसलिए ये बुछार भी होती रहे जैसे सूखे पन का जिक्र हो रहा है महराश्टरा में कितने इलाकों में सूखा और भी कई जगाओं पर ऐसी डाट सिचुएशन आती है जहां पर एल नेनियो फैक्टर का भी जिक्राता है एक क्लाइमाटिक चेंजिस का जिक्राता है तो जहां पर इतना सूखा पना जाता है तो वहां पर ना फसल होती है ना हर्याली होती है ना पेड़ ना फूल ना पौदे और तालाब भी सूख जाते हैं और ना पशों को जल मिलता है तो इसलिए जहां पर माराश रख वासियों के लिए अन्य स्थानों के लिए जहां पर ये भी शुब कामना प्राथना की जा रही है कि दातार किरपा करे कि इस तरह से वो कमी ना रहे और किसान भी खुशाल हों और सारे ही इस परकार से खुशी खुशी जीवन के सफर को तै कर पाएं लेकिन दास जो बात साथ साथ जो कर रहा है वो यही कर रहा है कि वाके ही अगर यह प्रेम है देखे हैं कई परिवार के सदसे कई देखे हैं पती पतनी कितने ऐसे परिवार के ढहांचे देखे हैं जहां पर कहीं पर आर्थिक मजबूरियां आ जाती है लेकिन वो एक दूसरे को यही कहते हैं कि हमारा बस प्यार बना रहे कोई नई मिल जूर कर हम ये भी सह लेंगे लेकिन हमारा नाता हमारा प्यार बना रहे ये बीच में ये मॉनिटरी ये ऐसी सिल्सले ये कहीं पर हमारे प्यार को फीका ना कर दें जैसे मैं तो भाई के गम बांटने पर आमादा रहा लेकिन भाई था जो आंगन में दिवारें उठवाता रहा तो इस परकार से एक भाई तो दिवारें खड़ी करने में यकीन रख रहा है और दूसरा भाई वो चाहता है कि हमारे में आपस में प्यार बना रहे ये प्रेम बना रहे और हमारे माता पता खुश हो तो इस परकार से वो प्रेम भाई चारा ये एकतव एकठ ये इस परकार का ये घर घर में देखने को मिले ये समाज में देखने को मिले ये मुलक में देखने को मिले क्योंकि मुल्क भी अगर जब जब भी कमजोर हुआ है जब जब भी पिछड़ा पन हुआ है वो इसी प्रेम की कमी के कारण है नफरतों के कारण नुक्सान हुए है नफरतों के कारण ही ये देश में कमजोरी आई है प्रगती कब की हम कर चुके होते लेकिन दंगे फसादों ने एक दूसरे के शोशन के कारण कितना हम पिछड गए तो इसलिए घर, समाज, हमारे प्रांथ, हमारे अद्मुल्क और विश्व में भी इस प्रकार से ये प्यार ही प्यार हो, मिलवर्तन हो, वननेस हो, एक दूसरे के दुखदर को हम बांटने वाले हम बन जाएं, एक दूसरे की पीडा हरने वाले बन जाएं, यही एक पेगाम इ कोई नया नहीं है ये युगो युगों से दिया जाता रहा है सदियों से दिया जाता रहा है तो इसलिए हम एक दूसरे के पोशक बने ना कि हम शोशन करने वाले बने हम पोशन करें एक दूसरे को कि संभाल करें एक दूसरे को रहत दें एक दूसरे को सकून दें देने के लि प्रीत ना हो हमारे पास देने के लिए जैसे राज माता जी को भी हम श्रदा से याद करते हैं वो भी यही एक अपनी क्योंकि वो कविताएं और गीत भी लिखा करते थे, सुनाया करते थे तो उसमें परसोवी बच्चों ने कितने सुन्दर ढंग से वही राज माता जी की पंक्ति ओं का इस्तेमाल किया कि हम तो इस गुड़ के और शकर के हम एक उसी के हम ग्रहक हैं, कोई मिर्चियां बेचता है वो तो बेच रहा है लेकिन हमारे पास तो है ही नही मिर्ची तो हम देंगे क्या हमारे पास तो शक्कर है, मिठास है, हम तो वही देंगे तो यही हमारे पास संबार हो, यही हमारे पास भंडार हो एक प्यार वाला, अपनत वाला, यही भंडार हो यही हमारे पास वो गुदाम भरावा हो और ये गुदाम ऐसा है, इसमें जितना हम निकाल कर देते चले जाएंगे, ये इन्वेंटरी कम नहीं होगी, ये बढ़ती चली जाएगी, it will just multiply, because love is the only commodity which doesn't diminish when you divide it, when you distribute it, it ever increases, so इस प्रकार से ये एक प्यार जितना बांडते चले जाएंगे, उतना हमारे पास और ज्यादा आता चले जाएगा, it will just multiply, the more you give love to others, the more stock you will have, you will have inflated stock of love, because you are in habit of giving love, because it is a part of your life and it is your life, so इस प्रकार से ये प्यार के कारण ही, ये ऐसे अपनत के भाव के कारण ही, ये ऐसी देन दी जा रही है, सेवाई की जा रही है, एक सेवा की सीख हमें मिल रही है, जहां पर कितने प्रकार की सेवाईं लगातार हो रही है, like सुच्चता भी आन चल रहा है, मिशन के दोरा कितने ऐसे ड्राइव्स चल रही है, जहां पर ये साफ सफाई जगे जगे पर की जा रही है मनों की सफाई के उपर जोर दिया जा रहा है और बाहर की सफाई के उपर भी ये जोर दिया जा रहा है तां कि चारों तरफ ये साफ सुत्रा सा हर स्थान हो मन का आंगन हो, घर का आंगन हो हमारे गली महले हो सब इतने साफ सुत्रे हो तां कि कोई किटानू पैदा ना हो ना मन में ऐसे किटानू पैदा हो जो किस कदर हमें मारे मन को रोगी बना देते हैं और ना बाहर किटानू पैदा हो जो हमारे तन को रोगी बना देते हैं वो बाहर की गंदगी भी हमें अखरती है और मन की मैल भी अखरती है तो इस परकार से ये दोनों लिहाज से अंदर और बाहर ये मैल ना हो, सवच्छता हो, सफाई हो और इस परकार से हम अपने आपको निभाते चले जाएं अपने आपको इस रूब में हम पेश करते चले जाएं और जिस तरह से यह यतन हो रहे हैं यह उपराले हो रहे हैं यह एफर्ट्स हो रही हैं टाइलेस एफर्ट्स हो रही हैं तो वक्य ही इनकी कीमत है, इनका महत्व है और उसी प्रकार की सेवाएं लगातार इस समागम में भी आप देख रहे हैं, जो कि एक जीवन का ऐसा महत्पुरण अंग बन चुका है, क्योंकि सतसंग सुमिरन और इसके साथ-साथ सेवा इसका महत्व साथ ही है, ये तीनों ही साथ-साथ चलते हैं, सतसंग भी, सुमिरन भी, सेवा भी, ये साथ-साथ चलते हैं, तो इसी प्रकार से ये सर्विं हमानिटी ये सेवा just remembered a quote a saying which Thakur Ravindana Tagore ji wrote famous saint poet from West Bengal he was a Nobel laureate and once he wrote that I slept and then then I dreamt and I dreamt that life was joy I woke up and found life was service and service was joy so while serving we get the true joy the true happiness so that's what we are seeing all around whether they are the able competent team of doctors from far and wide another stewardship of dr. oversteen and for that matter all the several volunteers and the volunteers who have been working with this team of doctors and also the so many saints serving during this amagam and always ready to serve others as also a saint once said that we are born to serve others and others are born to get service outside of us so similar sort of enthusiasm we are seeing all around you are all participating in cleanliness drives in tree plantation drives mission has adopted around 46 railway stations of India every month at one given time throughout India 20,000 volunteers are working on various platforms for their cleanliness so that's happening every month sky is the limit to serve mankind so our agenda is the limit to the gym that we are all going to pursue our lives that we will carry on and all these efforts are from our givens on our lives to our communities and our leaders to our families the number ofようaries the prepare to our lives that we have a community that we have कि एक को जानो एक को मानो एक हो जाओ और इस परकार से इस एक को अपने जीवन में लाएं हैं इस एक को जान लिया है इस निर्गुन को जान लिया है एक निर्गुनाचा संग तो इस निर्गुन के साथ अपना नाता जोड लिया है और इस परकार से अपने इस जनम को लाब अच्छा प्राप्ट कर लिया है इस जन्म का और दुनिया के हर इनसान को भी यही पैगाम दे रहे हैं जो संद तुका राम जी ने भी दिया था कि रातर गेली दिवस गेले आयोश गेले जन्मा आय उनकाय केले विश्या चे सूग गेता हर घड़ी चिंता पन्ना नाई जन्म रहाता सौन सारा चे मोठे कोडे अनलतित के होते थोड़े तुआव सा संगत तुका मने ताग उनतलासी सब पताला नरका जाशी तो इस तरह से चैस संतुका राम जी की बानी हो हर कोई यही कहते आ रहे हैं हर किसी ने यही संदेश दिया है कि हम एक एक पल अपना बिता रह रहा है बचपन किशोरा वस्ता जवानी और एक के करके यह बरस बीता चला जा रहा है एक एक पल बीता चला जा रहा है वही कह रहे हैं कि रात रगेली दिवस गेले रात भी जा रहा है दिन भी जा रहा है तो आउसा संगत इस परकार से आयोश गेले सारी उमरी ये हातों से निकल जाती है ये जीवन हातों से निकल जाता है इसलिए जीवन का सचा लाब हम प्राप्त करें इस मालिक खालिक से नाता जोड़ें और इस से नाता जोड़कर जहां आत्मा को मोक्ष और मुक्ती प्राप्त होती है वहां पर जिस प्यार का जिस भाई चारे का जिस प्रेम का जिक्र हो रहा है वो भी हमारे जीवन का हिस्सा बन जाता है और उसी के कारण हम शोबा के पात्र बनते हैं यश के पात्र बनते हैं औरों के लिए भी हम कल्यानकारी थाबित होते हैं तुदास इनी शब्दों से आप से इजाज़ चाहेगा सासंगजी धानक